दोस्तों, हर देश का अपना एक राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह होता है जिसे हम नेशनल एम्बलम कहते हैं। हाल ही में भारत का नेशनल एम्बलम, जिसे अशोक स्तंभ या सिंह स्तंभ या Lion Capital के नाम से जाना जाता है, काफ़ी सुर्खियों में आया था। यह बात तब की है जब नवीन संसद भवन, जिसे Central Vista के नाम से भी जाना जाता है, उसकी छत पर प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा सिंह स्तंभ का लोकार्पण किया गया था। क्या है वो विवाद, उस विवाद को भी जानेंगे, लेकिन आज के इस एपिसोड में हम ये जानेंगे कि सिंह स्तंभ या अशोक स्तंभ का इतिहास क्या है, क्यों अशोक स्तंभ को ही भारतीय गणराज्य का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह बनाया गया और इसकी खोज कैसे की गई थी, और अशोक स्तंभ को किन-किन जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है और संवैधानिक रूप से इसका उपयोग कौन-कौन कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Rama Shankar Dimri Tulika Darshan चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बात शुरू होती है सम्राट अशोक के कलिंग युद्ध से। सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध में विजय प्राप्त की थी और इस युद्ध में भीषण हिंसा और मानव हानि होने के कारण सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था, जिसके बाद बौद्ध धर्म के प्रसार हेतु उन्होंने शिलालेख, स्तंभ और लाटों का निर्माण भारत के अनेक हिस्सों में करवाया था। इसी क्रम में 242 ईसा पूर्व से 232 ईसा पूर्व के मध्य गौतम बुद्ध के प्रथम उपदेश स्थल सारनाथ में सम्राट अशोक द्वारा बौद्ध धर्म व राजाज्ञा के लिए एक स्तंभ का निर्माण करवाया गया था, जिसे आज हम अशोक स्तंभ के नाम से जानते हैं। सिर्फ सारनाथ ही नहीं, देश के अनेक हिस्सों में सिंह स्तंभों को बनवाया गया था। इस अशोक स्तंभ पर अशोक का संघ भेद खुदा हुआ है। यह स्तंभ आज सारनाथ संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। प्राचीन अशोक स्तंभ की लंबाई 50 फुट थी। किसी प्राकृतिक दुर्घटना में यह टूट गया था और वर्तमान में इसकी लंबाई 7 फुट है। 7 फुट के इस शीर्ष पर चार सिंह चारों दिशाओं में एक दूसरे की पीठ सटाए बैठे हैं। इन सिंहों के ऊपर कटे भाग में 32 इंच व्यास का एक धर्मचक्र भी था, जो समय के साथ टूट गया। इसमें 32 तीलियां थी। चौकी का जो आसन है वह वृत्ताकार है और इस पर प्रत्येक सिंह के नीचे एक एक चक्र है। चक्र के बीच में अश्व, सिंह, वृषभ तथा गज की मूर्तियां उत्कीर्ण हैं। अशोक स्तंभ पर बनाए गए पशु भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित है, जिसमें हाथी भगवान बुद्ध के जन्म का प्रतीक है, वृषभ या बैल राशि का प्रतीक है, सिंह शाक्य सिंह का प्रतीक है और अश्व अभिनिष्क्रमण का प्रतीक है। चारों सिंह शक्ति, साहस, आत्मविश्वास और गौरव का प्रतीक है। वहीं अगर बात करें, गज पूर्व दिशा का प्रतीक है, वृषभ पश्चिम दिशा का प्रतीक है, सिंह उत्तर तथा अश्व दक्षिण दिशा का प्रतीक है। यह आसन एक उल्टे कमल के ऊपर स्थित है।
इस पूरे स्तंभ को एक ही पत्थर के ब्लॉक से बनाया गया था जो सैंडस्टोन का है। अब बात करते हैं सारनाथ सिंह स्तंभ की खोज कैसे की गई थी। अशोक स्तंभ की खोज जर्मन इंजीनियर, वास्तुकार, पुरातत्वविद फ्रेडरिक ऑस्कर ऑर्टेल ने 1905 में की थी। फ्रेडरिक ऑस्कर ऑर्टेल ने 1904 से 1905 तक सारनाथ में खुदाई करवाई। सबसे पहले उन्हें गुप्त काल के दबे मंदिरों के प्रमाण मिले और आखिर में वे उस स्थान पर पहुंचे जहां अशोक स्तंभ दबा था। अशोक स्तंभ जब खोजा गया था उस समय भी वह काफ़ी अच्छी स्थिति में था, लेकिन अपने मूल स्तंभ से टूट चुका था तथा मुख्य स्तंभ में कुछ टूट-फूट हो चुकी थी जिसे आज भी देखा जा सकता है। भारतीय गणराज्य के राजकीय चिन्ह बनने की जो कहानी है हम उसको भी देखते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत स्वतंत्र हुआ और यह आवश्यकता भी महसूस होने लगी कि भारतीय गणराज्य का भी अपना एक राजकीय चिन्ह होना चाहिए जिससे वैश्विक रूप से भारत को प्रतिनिधित्व व पहचान दी जा सके। इसके लिए इतिहासकारों तथा वास्तुकारों, चित्रकारों को यह जिम्मेदारी दी गई। इतिहासकारों ने अपने सुझावों में यह बताया कि भारत के इतिहास में मौर्य काल स्वर्णिम युग रहा है, जिसमें धर्म, दर्शन, शिक्षा व लोक कल्याण को प्रमुखता दी गई थी। तो यह तय हो गया कि जो भी राजकीय चिन्ह बनाया जाएगा उसे मौर्य काल से लिया जाएगा। पूरे भारत से काफ़ी सारे डिज़ाइन संविधान सभा को प्राप्त हुए, लेकिन कोई इतना प्रभावशाली नहीं था जिसे राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अंगीकार किया जा सके। फिर आईएएस बदरुद्दीन तैयब जी की पत्नी सुरैया तैयब जी ने सारनाथ के सिंह स्तंभ का एक डिज़ाइन संविधान सभा के समक्ष प्रस्तुत किया, जिसे सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। लेकिन यह प्रारूप उतना परिष्कृत रूप में नहीं था जितना यह आज दिखता है। उसी समय संविधान की मूल प्रति पर भी चित्रांकन का कार्य किया जा रहा था, जिसे प्रसिद्ध चित्रकार नंदलाल बोस अपने शिष्यों के साथ कर रहे थे। नंदलाल बोस ने सारनाथ सिंह स्तंभ के प्रारूप को चित्रांकन द्वारा परिष्कृत करने की जिम्मेदारी अपने शिष्य दीनानाथ भार्गव को दी, जिन्होंने अथक प्रयासों से सिंह स्तंभ को चित्रांकन द्वारा एक व्यवस्थित रूप दिया। कहा जाता है कि वे लगभग तीन महीनों तक कलकत्ता के चिड़ियाघर में सिंहों की बनावट व उनके हाव भाव को देखते और अपने डिजाइन को प्रभावशाली बनाते। 26 जनवरी 1950 को सारनाथ सिंह स्तंभ को भारतीय गणराज्य का राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अंगीकार कर लिया गया, जिसकी छाप भारतीय संविधान में भी दिखाई देती है। अब जानते हैं कि नए संसद भवन में जो सिंह स्तंभ स्थापित किया गया है उससे जुड़ा हुआ विवाद क्या है। काफ़ी सारे राजनीतिक दलों को अशोक स्तंभ के सिंहों पर आपत्ति है कि वे सिंह काफ़ी आक्रामक दिखाई दे रहे हैं। अब हम देखते हैं Central Vista की छत पर जो सिंह स्तंभ स्थापित किया गया है उसके तथ्य क्या हैं।
Central Vista की छत पर जो सिंह स्तंभ स्थापित किया गया है वह कांस्य धातु में निर्मित है और उसकी ऊंचाई 6.5 मीटर तथा चौड़ाई 11 से 14 फीट है। अगर ज़मीन से इसकी ऊंचाई देखी जाए तो यह 108 फीट यानी 33 मीटर के बराबर होती है। अगर इसका भार देखा जाए तो जो मुख्य सिंह स्तंभ है उसका कुल भार 9500 किलोग्राम है तथा जिस सपोर्टिंग पिलर पे इसको स्थापित किया गया है उस सपोर्टिंग पिलर का कुल भार 6500 किलोग्राम है। तो इसका टोटल जो भार होता है वह 16000 किलोग्राम है और इस पर 1200 करोड़ की लागत आई है। सिंह स्तंभ के जो मूर्तिकार हैं वे सुनील देवरे जी हैं। मूर्तिकार सुनील देवरे जी का मानना है कि इसको अलग-अलग दृष्टिकोण से देखने पर ऐसा प्रतीत होता है कि शायद सिंह आक्रामक है, जबकि सिंह आक्रामक नहीं है और यह बिल्कुल सारनाथ की प्रतिकृति ही है। तो हम देखते हैं अशोक स्तंभ के चिन्ह को कौन-कौन प्रयोग कर सकते हैं। संवैधानिक रूप से अशोक स्तंभ का प्रयोग राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, उपराज्यपाल, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मुख्य न्यायाधीश और न्यायपालिका के अधिकारी, संवैधानिक संगठनों के प्रमुख, राजदूत और विदेशों में भारतीय दूतावास के अधिकारी इसका प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन इनमें से कोई भी सेवानिवृत्ति के बाद अशोक स्तंभ का प्रयोग नहीं कर सकता। अब जानते हैं अशोक स्तंभ से जुड़े हुए तथ्यों को। अशोक स्तंभ को सारनाथ संग्रहालय में रखा गया है, जो भारत का प्रथम ऑन साइट म्यूजियम है। ऑन साइट म्यूजियम से तात्पर्य यह होता है कि जो वस्तु जहां से प्राप्त होती है उसे उसी जगह पर संरक्षित कर दिया जाए म्यूजियम बना करके। उदाहरण के रूप में हम देखते हैं कि सारनाथ से ही अशोक स्तंभ हमें प्राप्त हुआ था और सारनाथ में ही एक म्यूजियम बनाकर इन सब चीज़ों को वहाँ पर संरक्षित कर दिया गया। तो इस नाते सारनाथ संग्रहालय भारत का पहला ऑन साइट म्यूजियम है। अशोक स्तंभ में पांच सिंह बने हुए हैं, चार चौकी पे और एक चौकी के नीचे। तो कुल मिलाकर अशोक स्तंभ पे पांच सिंह बने हैं। 26 जनवरी 1950 को भारत गणराज्य के राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में इसे अंगीकार किया गया। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय गणराज्य के लिए एक राष्ट्रीय प्रतीक होना चाहिए यह प्रस्ताव रखा था। अशोक स्तंभ को बुद्ध के प्रथम उपदेश वाले स्थान सारनाथ में सम्राट अशोक ने स्थापित करवाया था। वेनसांग और फाहियान के यात्रा वृत्तांतों में भी अशोक स्तंभ का जिक्र हुआ है। अशोक स्तंभ को सिंह चतुर्भुज के नाम से भी जाना जाता है। अशोक स्तंभ के अशोक चक्र को राष्ट्रीय ध्वज में भी स्थान दिया गया है। फ्रेडरिक ऑस्कर ऑर्टेल ने अपने लंदन स्थित भवन का नाम भी सारनाथ रखा था।
कोई भी निजी संगठन व संस्थान इस प्रतीक का उपयोग नहीं कर सकता है। भगवान बुद्ध के जो सौ नाम हैं उनमें शाक्य सिंह और नरसिंह भी है। इतना ही नहीं, सारनाथ में भगवान बुद्ध के प्रथम धर्मोपदेश को सिंह गर्जना भी कहा गया है। अशोक स्तंभ के उस भाग को राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में चुना गया है जिस तरफ घोड़ा तथा सांड की आकृति बनी हुई है। भारत राज्य अनुचित उपयोग निषेध अधिनियम 2005 के अंतर्गत अशोक स्तंभ का अनुचित प्रयोग करने वाले को कारावास की सजा का प्रावधान है। तो यह था हमारा Tulika Darshan चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने अशोक स्तंभ के बारे में जाना कि इसकी खोज कैसे की गई, क्यों इसे भारतीय गणराज्य का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह बनाया गया तथा इसका उपयोग कौन-कौन लोग कर सकते हैं। अगर आपको हमारा आज का अंक पसंद आया तो आप कमेंट सेक्शन के द्वारा हमें ज़रूर बताएं। आपके कोई भी सुझाव हैं उन्हें भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। आपको एक बात बताना चाहूँ कि हम जल्द ही एक क्यू एंड ए सेक्शन भी शुरू कर रहे हैं जिसमें आपके प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो इन्हें शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन के नोटिफिकेशन को हमेशा ऑन रखिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज के अंक में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।